अस्सलाम वालेकुम जी। सो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि Adobe XD Photoshop और इलस्ट्रेटर के साथ किस तरह से कोलैबोरेट करता है और हमें क्या बेनिफिट्स हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हमने अपने डिज़ाइन में कोई इमेज यूज़ की, जैसा कि हेज़ पॉटर की इमेज है, तो he is a British senior accountant. हम चाहते हैं कि इसका जो बैकग्राउंड है वो हमें बिल्कुल नज़र ना आए, we just want the image, ठीक है, जो इसका फेस है। तो इसके लिए we will just right click on the image और यहाँ से आ, पहले हम इसको अनग्रुप कर लेते हैं और इसके बाद मैं इस इमेज पे क्लिक करूँ और यहाँ से हम कहते हैं जी एडिट इन फ़ोटोशॉप, ठीक है जी। तो फ़ोटोशॉप में बड़ी क्विकली इसका जो बैकग्राउंड है उसको रिमूव करते हैं। तो मैं यहाँ से क्विक सिलेक्शन टूल पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से ऊपर एक बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, that is select subject. It took some time और इसने यहाँ से हमारे ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन कर दी। Now we will mask the selection. तो मैं यहाँ से लेयर मास्क पे क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद सिंपल मैं फाइल में जाता हूँ और इस इमेज को सेव कर लेता हूँ, ठीक है। वापस XD में जाते हैं और यहाँ जाके देखते हैं कि उसने हमें क्या सेव करके दिया। Now you can see कि we do not have the background, हमने बड़ी क्विकली इस इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर लिया। इसके अलावा अगर आप मज़ीद इसके ऊपर और एक्सपेरिमेंट्स करना चाहते हैं तो एडिट इन फोटोशॉप, यहाँ से हम जाते हैं एडजस्टमेंट लेयर्स के अंदर और इसकी जो वाइब्रेंस है यहाँ से जाके इसके कलर्स को थोड़ा सा कम कर लेते हैं, ठीक है, और इसको फाइल में जाके सेव कर लेते हैं। XD में आते हैं। सो आप बड़ी इमीडिएटली अपना चेंज यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप icons यहाँ पे डिज़ाइन कर रहे हैं और icons को आप थोड़ा सा चेंज करना चाहते हैं, जैसा कि हम वापस जाते हैं और यहाँ से जाके मटेरियल डिज़ाइन आइकॉन को चूज़ कर लेते हैं और एक आइकॉन हमारे पास है होम, ठीक है। हमें ये आइकॉन इतना ज़्यादा पसंद नहीं है तो हम इसको एडिट कर सकते हैं। तो XD के अंदर एडिट करने के ऑप्शंस बहुत लिमिटेड हैं। हमने अडोबी इलस्ट्रेटर सीखा हुआ है तो उसमें जाके चीज़ों को एडिट करना इट्स वेरी ईजी और वहाँ पे आपको अ नंबर ऑफ़ ऑप्शंस देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो डॉट एस वी जी फाइल को हम ओपन कर लेते हैं इलस्ट्रेटर के अंदर और इसके बाद इस आइकॉन को थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं।
So it is taking some time. तो आई रिकमेंड यू कि जब भी आप icons को यूज़ करें हमेशा एस वी जी icons को ही को ही इस्तेमाल करें, कभी भी किसी वेबसाइट से पी एन जी icons को यूज़ ना करें, क्योंकि पी एन जी images को आप एडिट नहीं कर सकते, उनके कलर्स को चेंज नहीं कर सकते, और दूसरा क्वालिटी का बहुत बड़ा इशू आता है। सो वेक्टर icons को ही हमेशा यूज़ करें। तो इसको यहाँ से एडिट करते हैं, ठीक है जी। हम डायरेक्ट सिलेक्शन टूल ले लेते हैं और डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेके इस पॉइंट को यहाँ पे मूव कर लेते हैं और इस पॉइंट को इधर मूव कर लेते हैं, ठीक है। Maybe this can be the icon जो कि हमें चाहिए, या फिर हम इसकी जो पोजीशन है उसको मज़ीद चेंज करते हैं। इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव करते हैं और यहाँ पे एक जो रूलर है उसको प्लेस कर लेते हैं, ठीक है जी, और इसको यहाँ से पकड़ के मूव करते हैं, right. So this is another icon जो कि हम यूज़ कर सकते हैं। जूम आउट करें, अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है, so just copy, control C, XD में जाएं और यहाँ जाके कंट्रोल वी कर दें। Now this is the editable icon. तो यहाँ पे आपको इसको मज़ीद एडिट करने की ऑप्शंस तो बहुत लिमिटेड मिलती हैं, लेकिन you can change the colour of this icon in Adobe XD, ठीक है। तो कलर्स आप यहाँ पे भी चेंज कर सकते हैं। इसको आप रोटेट करना चाहते हैं, इसको रिफ्लेक्ट करना चाहते हैं, तो कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, लेकिन जो ऑप्शंस आपके पास इलस्ट्रेटर में हैं वो आपको ऑप्शंस यहाँ पे नहीं मिलती। तो अगर आप अपनी कोई वेक्टर ऑब्जेक्ट्स को एडिट करना चाहते हैं तो उसको इलस्ट्रेटर में जाके एडिट करें और XD में मूव कर लें। और अगर आप कोई इमेज एडिट करना चाहते हैं तो उसको फ़ोटोशॉप में लेके जाएं और वहाँ जाके आप डिफरेंट उस पर इफेक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं। So this was very important. Experiments करें, डिफरेंट इलस्ट्रेशंस को उठाएं, अडोबी इलस्ट्रेटर में जाके एडिट करें। इवन के लोगोज़ अगर आप डिज़ाइन करते हैं तो लोगोज़ भी आप इलस्ट्रेटर से मूव कर सकते हैं। So this is a very helpful thing. See you in the next lesson. Thank you so much.